Hello everyone, so guys, क्या आप भी परेशान हैं kitchen me deemak lagne के कारण या फिर अपनी nayi kitchen को दीमक से बचाना चाहते हैं? तो आपको बनवाते वक्त क्या-क्या टिप्स फॉलो करनी है, किस material का आपको यूज़ करना है, हम इसके बारे में इस video में बात करने वाले हैं। अगर video आपके लिए है तो video को एंड तक ज़रूर देखिएगा। So guys, welcome back to my channel. I am architect Bhavi and you are watching Architect's World. So guys, अगर आपकी kitchen में ऑलरेडी deemak लग चुकी है और आप kitchen दोबारा बनवाना चाहते हैं तो उस केस में क्या करना चाहिए, सबसे पहले जो इफ़ेक्टिव एरिया है उसको बाहर निकलवा दीजिए। जो भी आपके कैबिनेट्स ख़राब हो चुकी हैं उनको सबको बाहर निकलवा दीजिए। पूरी वॉल को अच्छे से साफ़ करवा के एंटी टर्माइट्स केमिकल यूज़ कीजिए। उस केमिकल के अंदर बॉरिक एसिड मिला लीजिए। बॉरिक एसिड एक पाउडर होता है, आराम से केमिकल शॉप पे मिल जाता है। वो मिला के आपको स्प्रे करना है पूरी वॉल पे, जहाँ जहाँ पे दीमक है वहाँ पे स्प्रे कीजिए। जब तक दीमक बिल्कुल ख़त्म नहीं होती तब तक स्प्रे करते रहिए, चाहे एक हफ्ता लगे चाहे दस दिन लगे, जब तक दीमक बिल्कुल ख़त्म नहीं होती तब तक करते रहिए। स्प्रे करने के बाद पूरी वॉल को अच्छे से साफ़ करके कम से कम एक महीना खाली छोड़ दीजिए। खाली छोड़ने से क्या होगा, आपको पता चल जाएगा जब जब जिस एरिए पे दीमक लग जाती है तो वो वॉल पे भी दिखाई देती है, वो वॉल पे चलती हुई नज़र आती है। If wall पे चलती हुई नज़र आई तो मतलब दीमक जड़ से नहीं गई है। और सेकंड चीज़, अगर आप में किसी किसी भी के एरिया में अगर मानसून सीज़न चल रहा है, जैसे कि आजकल चल रहा है, तो इस सीज़न में kitchen का काम ना करवाएं, क्योंकि मानसून सीज़न में ही पानी और मिट्टी दोनों का सबसे ज़्यादा वो होता है और दीमक को दीमक पनपती ही इन दो चीज़ों में है। तो अवॉइड करने के लिए इस सीज़न के अंदर दोबारा kitchen को ना बनवाएं, बिल्कुल ही अवॉइड करें। और अगर आप बिल्कुल nayi kitchen banwa rahe hain, आपका नया घर लिया है, आप nayi kitchen banwa rahe hain, तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है वो जानिए। सबसे पहले अगर आपका बजट कम है तो एक बोर्ड हाथ आता है, wpc_board, wood plastic composite board, काफ़ी चीप होता है, like cheap than PVC। PVC भी काफ़ी इको फ्रेंडली बोर्ड है, लेकिन as compare to PVC, wpc_board better है पीवीसी से। कॉस्ट में भी सस्ता आता है, लॉन्ग लास्टिंग भी है, इवन कारपेंटर फ्रेंडली भी है और काफ़ी अच्छी स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ भी है एज़ कंपेयर टू पीवीसी। तो wpc_board use कीजिए। कहाँ पे जो आपके बैक स्प्लैश हैं, सपोज जो आपके कैबिनेट्स हैं उसके जो बैक स्प्लैश हैं उनको आप wpc_board से बनवाइए। जो पार्टीशन बनवाओगे बीच में उनको भी wpc_board से बनवाइए। और जो पल्ले होंगे, जो शटर्स होंगे, उनको बनवाइए H D H M R से, ताकि जो एल कब्जे हैं उनको प्रॉपर से सपोर्ट भी मिल जाए। उनको बनवाइए H D H M R से और उस पर फिनिश भी अच्छी आएगी H D H M R पे। आप उस पर पी यू भी करा सकते हैं और लैमिनेट भी लगवा सकते हैं।
सेकंड चीज़, अगर आपका बजट काफ़ी अच्छा है, आपको, आप थोड़ा और स्पेंड कर सकते हैं किचन पे उसको लॉन्ग लास्टिंग बनाने के लिए, तो जहाँ तक भी आप अपनी कैबिनेट्स banwa rahe hain, फुल हाइट या सात फीट आठ फीट, जहाँ तक भी आपकी कैबिनेट्स बन रही हैं, तो कैबिनेट्स के पीछे हमेशा टाइल्स लगवाइए। आप कैबिनेट्स के पीछे कमर्शियल टाइल्स लगवा सकते हैं जो आपको कॉस्ट करेगी दस से पंद्रह रुपये स्क्वायर फीट। तो जो आपका खर्चा बढ़ेगा वो बढ़ेगा, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से छः हज़ार का खर्चा बढ़ेगा, लेकिन उस खर्चे से जो आपका काम है किचन का वो लॉन्ग लास्टिंग हो जाएगा। सेकेंड चीज़, टाइल्स और बोर्ड के बीच में आप एक एम एस की शीट लगवा सकते हैं। दो एम एम की शीट आती है एम एस की, आराम से स्क्रू हो जाती है, पेस्ट हो जाती है, जिससे कि ज़ीरो परसेंट सीपेज अंदर नहीं आएगी, बिल्कुल ज़ीरो परसेंट चांसेस हो जाएंगे कि सीपेज अंदर आएगी। तो एक वो भी चीज़ है, लेकिन आपका बजट है तो आप इन दो चीज़ों में जा सकते हैं। थर्ड, जो स्कर्टिंग बनवाते हैं हम, वो हम लोग स्कर्टिंग बनवाते हैं बोर्ड की। आप किचन में कहीं पे भी भूल से भी प्लाईवुड यूज़ ना करें। जो स्कर्टिंग बनवाते हैं उनको भी wpc_board से बनवाइए, क्योंकि वो काफ़ी वाटर प्रूफ होती है, राइट। और अगर आपका बजट थोड़ा सा अच्छा है तो आप आरसीसी की स्कर्टिंग बनवा के उसके ऊपर ग्रेनाइट लगवा सकते हैं, ठीक है। और जो आपका सिंक वाला एरिया है, सिंक वाले एरिया में हमेशा टाइल्स लगवाइए, सिंक के नीचे भी और ऊपर भी, सिंक के तीनों साइड पे टाइल्स लगवाइए। उस एरिया को कहीं से भी खुला ना छोड़िए, ताकि अगर खुला छोड़ दिया तो आपका वो आ जाएगा, सीपेज स्टार्ट हो जाएगी। तो उसे उसे कहीं से भी खुला ना छोड़िए, उस एरिया में हमेशा टाइल्स लगवाइए। सेकंड चीज़ जो होती है, जो किचन का टॉप होता है, काउंटर होता है, उसको हम modular_kitchen में हम उसको भी वुडन के ऊपर रखते हैं। तो उसमें जो हम प्लाईवुड रखेंगे उसको हम प्लाईवुड नहीं, उसको भी हम H D H M R रखेंगे या फिर wpc_board रखेंगे। हम पूरी किचन में कहीं पे भी प्लाईवुड यूज़ नहीं करेंगे। ओके, फोर्थ चीज़ है, अगर आप फुल हाइट किचन banwa rahe हो, यानी कि छत तक किचन लेके जा रहे हो, तो सीलिंग में और छत पे हमेशा कम से कम दो इंच का गैप रखना, ताकि एयर गैप रहे, deemak कहीं से भी ना आ पाए। बिकॉज deemak जो मूव करती है वो मूव करती है नीचे से ऊपर तक। तो आपको हर जगह से सिक्योरिटी बना के रखनी है, जहाँ पे भी थोड़ा सा भी पानी या कुछ हुआ तो deemak पनप सकती है। अगर आप हर जगह ऐसी चीज़ें यूज़ करेंगे जो वाटर प्रूफ होंगी, वाटर रेजिस्टेंट होंगी, तो deemak का कोई सवाल ही नहीं है आने का।
और लास्टली अगर आपका बजट काफ़ी ठीक है, आप थोड़ा ज़्यादा स्पेंड करना चाहते हैं अपने किचन पे, तो आजकल एक नई चीज़ इंट्रोड्यूस हुई है, वो है एल्यूमिनियम किचन, जो बिल्कुल ही एल्यूमिनियम कंट्रोल पैनल से बनती है। सारे ही सारे एल्यूमिनियम पैनल्स होते हैं, शटर से लेके पीछे भी पार्टीशन भी सब एल्यूमिनियम का होता है। इसमें काफ़ी सारी फिनिशेज आती हैं, ग्लास भी लग सकता है, एल्यूमिनियम शटर्स भी लग सकते हैं, तो इस केस में भी जा सकते हैं। लेकिन अगर आपको वुडन किचन ही चाहिए तो उसका बेस्ट वे यही है कि आप कहीं पे भी प्लाईवुड यूज़ ना करें और जितना हो सके उतना डब्ल्यू पी सी या H D H M R ही यूज़ करें। So guys that's all for the video. Thank you guys for watching.